कल रात को डिक्लेयर किया जाता है कि ये ओथ टेकिंग होने जा रहा है और आज होता है। दैट मीन्स यहाँ में किसी को पब्लिक स्क्रूटनी करने का मौका भी नहीं दिया। जिंदा जिंदा सबको गाड़ा है। इतना ड्रीम्स, इतना होप, इतना एस्पिरेशंस को आपने क्रश किया है। यहाँ में हम लोग इतना जोर शोर से चिल्ला रहे, इतना रो रो के चिल्ला रहे, यहाँ में खून का आंसू रो रहा है, तब भी अभी हम स्टेट गवर्नमेंट का कुछ सीरियसनेस नहीं है। जो रेजिग्नेशन का जो प्रोसीजर अगर कंप्लीट हो नहीं हुआ है तो अभी वो लोगों को कैसे करके अपॉइंटमेंट कर लिया? जितना भी हमारा अरुणाचल का जनता है, आप सबको थैंक you. In fact हमारा मीडिया, जितना मीडिया फ्रेंड्स है, आप सबका थ्रू से हमारा अरुणाचल में जितना भी जनता, आप सबको हमारा आवाज़ पहुंच रहा है। आज हम pan Arunachal joint steering committee, हम आज अरुणाचल प्रेस क्लब में यहाँ पे प्रेस ब्रीफिंग के लिए आया है। और यहाँ पे सबसे बड़ा जो मुद्दा है, जो पिछले डेढ़ साल से हम लोग ये इशू में इन्वॉल्व है, हम सब ने शुरू से बोला है कि ये इशू कोई नॉर्मल इशू नहीं है। ये इशू हमने रिपीटेडली बोला है कि this is no less than a mass genocide. और मास जेनोसाइड भी जस्ट नॉर्मल से नहीं मारा है, जिंदा जिंदा सबको गाड़ा है। इतना ड्रीम्स, इतना होप, इतना एस्पिरेशंस को आपने क्रश किया है। और ये चीज़ जो सिस्टम में ये चल रहा था, और जो सिस्टम में जो चल रहा था, हम लोग को अंदाज़ा भी नहीं था। और जब इसका खुलासा हुआ, हम लोग को भरोसा ये था कि स्टेट गवर्नमेंट इसको सीरियसली लेगा। लेकिन डेढ़ साल का बाद अभी देखता है तो अभी हम लोग को ऐसा लग रहा है कि हम लोग का साथ यहाँ में मजाक चल रहा है। यहाँ में हम लोग इतना जोर शोर से चिल्ला रहे, इतना रो रो के चिल्ला रहे, यहाँ में खून का आंसू रो रहा है, तब भी अभी हम स्टेट गवर्नमेंट का कुछ सीरियसनेस नहीं है। तो जैसे कि आपने देखा होगा, आज जो ओथ टेकिंग था, ओथ टेकिंग जो मेंबर्स और chairman का होना था, मेंबर्स और chairman जो है ये भी अचानक से होता है। वो भी कल रात को डिक्लेयर किया जाता है कि ये ओथ टेकिंग होने जा रहा है और आज होता है। दैट मीन्स यहाँ में किसी को पब्लिक स्क्रूटनी करने का मौका भी नहीं दिया। इनफैक्ट हम लोग भी बोला था कि जब भी आप नया chairman लाएगा, नया मेंबर्स आएगा, एटलीस्ट उसका जो आ, जो <clears throat> एसेट जो एसेट का जो ये है, इंफॉर्मेशन है, इस एसेट स्टेटमेंट है, वो सब हम लोग का पब्लिक डोमेन में आना है, ताकि हम लोग भी स्क्रूटनी कर सके, हम लोग भी अपना जो जो भी विचार है हम लोग रख सके, ओपिनियन रख सके। लेकिन they did not give us that chance. उसके बाद रातों रात करके आज स्वेरिंग इन होता है, तो आज पता चलता है कि यहाँ में सिर्फ दो जो जो दो मेंबर था जिसका लीगल बैटल पिछले एक साल से चल रहा था, सिर्फ वो दोनों को ही स्वेरिंग इन किया जाता है, और बाकी जो chairman और जो एक और एक मेंबर है जो नया आने जा रहा है, वो दोनों नहीं होता है। तब हम लोग पूछते हैं कि ये एग्जैक्टली क्या हो रहा है, तो बाद में पता चलता है उसमें आप लोग का कोई मीडिया का मीडिया का थ्रू से ही हम लोग को मालूम चला है कि यहाँ में जो <clears throat> वहाँ में जो एक मेंबर है, जो नया मेंबर आया है, जो रोजी ताबा मैडम, रोजी ताबा मैडम ये बोला है कि जो नया chairman और एक मेंबर है वो दोनों इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि वो लोग का जो आ, जो रेजिग्नेशन का जो प्रोसीजर है अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है बोला है।
तो हम लोग तो चौंक गया। अभी वो लोग का वो लोग का अगर ये जो आ, वो लोग का अगर जो रेजिग्नेशन का जो प्रोसीजर अगर कंप्लीट हो नहीं हुआ है तो अभी वो लोगों को कैसे करके अपॉइंटमेंट कर लिया? क्योंकि जो रिसेंट जो कोर्ट जजमेंट आया है oath taking is just a formality लेकिन उससे पहले ऑलरेडी वो लोग का अपॉइंटमेंट हो चुका है। तो जैसे ट्वेल्थ ऑफ़ दिसंबर कल का जो अपॉइंटमेंट एक ऑर्डर निकला है यहाँ में चेयरमैन प्रदीप लिंगफा सर का और मेंबर्स जो है आ, ये हसन रेड्डी सर रिधि सर उसके बाद जो नया जो है कोचतारी सर उसके बाद रोजी ताबा मैडम ये तीनों का होना था। लेकिन उसमें से सिर्फ़ दो मेंबर का हुआ है लेकिन ये चेयरमैन और एक नया मेंबर का तो हुआ नहीं है। तो यहाँ में ऐसा है कि आर्टिकल 317 क्लॉज 4 उसमें ये क्लियरली लिखा है कि if you are holding an office of profit यहाँ पे आप यहाँ में पोस्ट होल्ड नहीं कर सकता है। अभी आप ऐसे कैसे आदमी ढूंढ लिया कि उसी आदमी को आप यहाँ पे चेयरमैन के लिए या फिर मेंबर के लिए ढूंढना है जो ऑलरेडी ऑफ़िस होल्ड कर रहा है। या फिर आपने ओथ टेकिंग को इतना जल्दबाजी में क्यों किया है कि ये लोग का अभी जो जो रेजिग्नेशन प्रोसीजर है उसको भी कंप्लीट होने नहीं दिया अभी यहाँ में तो इरादा हम लोग को ये दिखाई देता है कि ये जो दो, दो नया मेंबर्स है I mean जो ऑलरेडी पहले से कोच तरी सर और ये रोजिता ये दोनों को जल्द से जल्द डाल के कमीशन को जल्दी चालू करके जो अनफिनिश्ड बिज़नेस है उसको वो सॉल्व करने उसको खत्म करने के लिए ट्राई करने का यहाँ पे एक इंडिकेशन तो दिखाई दे रहा है। तो इसलिए हम यहाँ में पूछ रहे हैं कि हम लोग इतना बड़ा घटना होने के बाद लास्ट टाइम जो एटीन फरवरी में जो हुआ था हम लोग उसी चीज़ को लेके था। हम लोग को बाकी मेंबर से प्रॉब्लम नहीं है। हम लोग को चेयरमैन से प्रॉब्लम है जो 61 इयर्स का था। और जो आप इतना बड़ा से यहाँ में स्कैम होने के बाद आप ऐसे एक चेयरमैन लेके आ रहे हो जो 61 इयर्स का है, जो सिर्फ़ एक साल के लिए आने जा रहा है। हमारा ऑब्जेक्शन उसी में है। और दूसरा बात यह है कि आप ये जो नया चेयरमैन है, उसका जो हम लोग वहाँ में देखा है कि ट्वेंटी फोर आवर्स के लोग गायब भी था। वो सब फैक्टर्स है, हम उसको सवाल किया है। तब जाके प्रोसीजर लैप्सेस गवर्नमेंट का तरफ़ से होता है कि वो कैबिनेट डिसीज़न से ये लोग रिकॉल कर लेता है। जबकि गवर्नमेंट को पता है, सबको पता है अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ में अगर किसी को यहाँ पे रिमूव किया जाता है तो the only the president of India can do it state government नहीं कर सकता है। तो स्टेट गवर्नमेंट फिर भी करने का कोशिश किया है। तो वो जो लैप्सेस है, उसका फ़ायदा होता है कि ये रोजी तबा मैडम और ये कोच तारी सर है, ये दोनों दोबारा रीइंस्टेट हो गया। और यहाँ में एक ऐसा नैरेटिव भी था कि एग्ज़ाम को हम लोग होने नहीं दे रहे कमीशन को PAJSC फॉर्म करने नहीं। एक्चुअली ये जो है, ये गवर्नमेंट का लैप्सेस का कारण हुआ है। गवर्नमेंट अगर ये लैप्सेस नहीं किया होता कोर्ट में नहीं जाना था। अगर कोर्ट में नहीं जाता, इतना लंबा नहीं खींचना था। तो सही प्रोसेस सही प्रोसीजर क्यों नहीं अपना सकता है? आज भी जो स्वेरिंग इन सेरेमनी था चेयरमैन और एक नया मेंबर का, उसमें भी आर्टिकल 317 क्लॉज 4 का उसको उल्लंघन किया है, उसको वायलेट किया है।
अभी टेक्निकली ये जो है, जो जो नया जो chairman है, ये जो प्रदीप लिंगफा सर एंड then जो नया मेंबर है हसन रिदी सर, ये दोनों अभी भी दूसरा पोस्ट भी होल्ड कर रहे हैं। दोनों प्रोफेसर है, प्रोफेसर भी है और कमीशन में chairman and member वो दोनों पोस्ट को भी होल्ड कर रहा है। अभी आप सोच के देखो, how can one person hold two position at the same time? Article 317 clause 4 में क्लियरली लिखा है कि that is that is not possible, they are subjected to be removed. अभी आप ऐसे कैसे कर सकते हैं? ये blunder after one and half years state government कैसे ऐसे ब्लंडर फिर दोबारा कर सकता है? फिर जब हम आवाज उठाता है तो बोलता है कि ये लोग एग्जाम होने देना नहीं चाहता है, ये लोग कमीशन फॉर्म करने नहीं देना चाहता है, यही एक नैरेटिव फैलाता है। लेकिन गवर्नमेंट भी तो अपना काम को सही तरीका से नहीं कर रहा है। हम चाहते हैं कि कमीशन हो, हम चाहते हैं कि यहाँ में एग्जामिनेशन भी हो, सही तरीका से हो, ऐसे प्रोसीजरल लैप्सेस का साथ नहीं। How can you do that? तो इसलिए यहाँ में हम लोग सरकार से वही बोलता है कि you still have time to make the necessary corrections. अभी भी समय है, अभी you it's still not too late. लेकिन यहाँ पे जहाँ पे जो करेक्टिव मेजर्स आना है, who are you waiting for? The state, entire state is is on a standstill. अभी भी रुका हुआ है, अभी भी हमें जैम होके बैठा हुआ है, सब रुक रहा है कि आप करेक्टिव मेजर्स स्टेट गवर्नमेंट कब लाएगा। अभी सरकार, अभी सरकार भी बताओ, जनता भी बताओ, अभी हम लोग को करना क्या है? आर्टिकल 317 क्लॉज 4 उसमें यह क्लियरली लिखा है कि a person holding either the chairmanship post or the or the membership post, they are entitled, they are subjected to be removed. वो लोगों को निकाला जा सकता है if they are holding an office of profit simultaneously. Apart from this post, अगर दूसरा पोस्ट भी होल्ड कर रहा है वो लोग को हटाया जा सकता है। अभी ऑलरेडी एक पोस्ट आप प्रोफेसर का पोस्ट को आप रेजिग्नेशन भी कंप्लीट हुआ नहीं है, technically you are still holding that post, then how come you can be appointed here? या तो आप 3117 को आप मानता नहीं है, या तो आप उसको या या पे आप आपको पता नहीं वो एग्जिस्ट करता है बोल के, या फिर वो एग्जिस्ट करता है फिर भी आप उसको वायलेट करने के लिए आप जानबूझ के कर रहे हैं, या फिर ये चाहता है कि यहाँ में सब जितना भी है सबका लाइफ बर्बाद हो, आप वही तो चाह रहे हैं। हम कब तक ये बैटल लड़ते रहेगा? एक बार तो सही तरीका से, एक बार तो अच्छा से काम करो। शुरू से फर्स्ट डे से गवर्नमेंट का यहाँ में लेकुना पे लेकुना, यहाँ पे प्रोसीजर लैप्सेस पे प्रोसीजर लैप्सेस, यहाँ पे उसका सही विल दिखाई नहीं दे रहा है। अभी यहाँ में अभी आप लोग यहाँ से क्या चीज कंक्लूड कर सकता है? Either the government is not competent, या तो ऑनरेबल सीएम सर को यहाँ पे गलत फीडबैक दिया जा रहा है, या तो उसको जानते हुए वो गलत काम कर रहा है, या तो वो इस चीज को करेक्शन करना नहीं चाह रहा है, सिर्फ हजारों हजारों पोस्ट ऐसे अनाउंस करके घूमता है और बोलता है कि हम फेयरनेस के लिए करा है, हम ट्रांसपेरेंसी के लिए करा है। लेकिन where is the transparency, where is the fairness here, where is the accountability? आप ऐसे प्रोसीजर लैप्सेस करेगा एंड then your यहाँ पे बाहर में आप अनाउंस करेगा हम ट्रांसपेरेंसी का वो है। You can't say that.
Other than this,
ये प्रोसीजर लैप्स से बड़ा और कुछ बड़ा मेजर ड्रॉबैक दिखाई देता है क्या?
as personally, as in like दोनों as
I think this is this is not just a lapse, this is not just a procedure lapse, this is a crime. अगर या तो ये जान के ऐसा किया है या तो नहीं जान के किया है।
नहीं,
अगर नहीं जान के किया है तो आप फीडबैक लेना चाहिए। आपका पास वहां पे you have all the expertise at your disposal, आप वो लोग से क्यों राय नहीं ले रहा है?
एजुकेटर्स आ रहे हैं अभी।
आपका क्या एडवोकेट जनरल नहीं है क्या? हमको पता है चौधरी सर, हमको पता है he is a well learned advocate. आपका chief secretary sir IAS officer है। आईएएस ऑफिसर क्या ऐसे ही आप वो भी क्या दूसरा तरीका से घुसा है क्या? वो भी निंजा टेक्निक से घुसा है क्या? वो तो आईएएस एग्जाम क्लियर करके तो आया होगा। तो आईएएस एग्जाम आप लिख रहे हैं तो आपको तो 317 तो पता होना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि this is there in the Indian constitution, this is one of the major articles which are suppose to know. और जैसे आप बोल रहे हैं कि आप जो बोल रहे हैं कि ना ना वही तो बोल रहे हैं, तो हम वही बोल रहे हैं कि आप जो बोल रहे हैं ना, इसका अलावा आप क्या चाहता है?
It's a very simple question. How do you feel about this? Educators आ रहे हैं
इससे बड़ा और क्राइम क्या हो सकता है? इतना बड़ा लैप्स, वो भी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को आप वायलेट कर रहे हैं।
तो आप ये चाहते हैं कि वो दोनों ज्वाइन ही मत करो?
हम ये बोल रहे हैं कि देखो, I am I am not against this individuals. हम ये बोल रहे हैं कि हम सवाल कर रहे हैं आफ्टर वन एंड हाफ ईयर जो नया एक आप कमीशन लेके आ रहा है, is this the best you can do? That too with procedure lapses, that too a major one. ये छोटा मोटा लैप्सेस नहीं है। शायद आप आर्टिकल 317 क्लॉज 4 का सीरियसनेस को आपको पता नहीं है।